तो गाइस चाय बनकर हो गई एकदम रेड़ी यहां पर तो हेलो गाइस वेलकम बैक टू माइड न्यू व्लोग तो अभी हम जो है आए हूँ हमारा दूसरे आमा कपास का जो खेत है यहां पर हम आए हूँ है और अभी कपास जो है फिर नीचे उसमें जो कुंप्रा होता है से इसमें से बाहर निकलने का जो काम चल रहा है तो अभी यह वहां तक पहुंचे हैं जहां पर आप वह सब छेफ़ेद सब लोग जो हो चाई पीने के लिए थोड़े दिर के लिए काम स्टोप किया है तो अब चाई बनाते हैं पहले और बाद में मिलते हैं तो गाइस यहां पर दियसी जुगार से बन रही है चाई तीन पथर रखकर और अभी इसमें चाली गई है चाई अभी इसमें डाली जाएगी शक्कर तो गाइस अभी इसमें डाला जा रहा है दूद यहां पर अब थोड़ी देर चाई जो है उपकेगी बाद में चाई होगी अग्दम रेली तब गाइस फाइनली चाई पक चुकी है थोड़ी से ही बाकी है तो गाइस चाई बनकर हो गई एकदम रेली यहां पर अभी डाली जा रही है चाई तो गाइस अब फाइनली हमसे बाकी है हमने जो है वो शाई बायादरम से पी ली है और वापस हा चुके हैं कपास को उतारने के लिए तो यहां पर है कपास और हम सब लोग वहां पर पहुंचे हुए तो चलते हैं चिदा वहां पर और बाद में उतारते हैं कपास तो गाइस अब बच चुके हैं 12 और हो गए है दो बेर तो पहले खाना खाता है दो बेर का और बाद में फिर मिलते हैं तो गाइस आप सब जी बनी है बैंगन की और यह है चास और रोटी तो यह दो पहर का खाना चाई है तो खाना खाते हैं और बाद में मिलते हैं उल्डे वड़ी है करेंगे तो गाइस यहं पर बन रही है फिर से चाई जो पहर के बाद में जो चाई पीते है वह चाय अभी बन रही है तो गाइस अब जो एक पास है इसे पहारी में अच्छे से डाल देर दिया जा रहा है तो गाइस अब जा रहा है तो गाइस अब फाइनली हो गया साम तो अब कुछ भी काम नहीं करते हो सीधा चलते हैं घर पर तो आई गोप गाइस का वाल व्लोग अच्छा लगा होगा और प्लीज व्लोग अच्छा लगा लाइक कर देना चैनल पर शुक्राइब कर देना मिलते हैं बहुत ही जल दिया को और नए वीजियो के साथ तो के लिए जैए बादे मातरम